तो दोस्तों Realme GT Master Edition user के लिए एक बार फिर से एक नई अपडेट Realme ने रोल आउट कर दिया है और आज के इस वीडियो में इसी अपडेट के बारे में जानेंगे और साथ ही साथ एंड्रॉयड 12 के stable update के बारे में भी बात करेंगे। फिलहाल जो अपडेट आई है ना दोस्तों, वो एंड्रॉयड 11 बेस्ड है और ये अपडेट एंड्रॉयड 12 के अपडेट के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए, अगर आप एंड्रॉयड 11 पे हैं तो भी, अगर आप एंड्रॉयड 12 पर हैं तो भी। चलिए डिटेल्स में देख लेते हैं कि कौन सी अपडेट आई है, उसके बाद बात करेंगे एंड्रॉयड 12 की। तो अभी जो अपडेट आई है वो मार्च महीने की अपडेट है। अपडेट वर्जन की बात करेंगे यहाँ पर तो ए ट्वेल्व आपको अपडेट वर्जन देखने को मिलेगी, जिसमें फरवरी महीने के सिक्योरिटी अपडेट्स दिए गए हैं, डिवाइस को स्टेबल किया गया है पहले से ज़्यादा। और यहाँ पर जो है एप्लीकेशन स्लाइडिंग जो है अब आपको टच में यहाँ पर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी एप्लीकेशन स्लाइड करते हुए। अभी जो एक्सपीरियंस है वो आपको यहाँ पर इम्प्रूव होते हुए नजर आएंगे जब आप एप्लीकेशन को स्लाइड करेंगे। तो थोड़ा सा यह स्मूथ किया गया है यहाँ पर इस टच को। तो यानी कि जे अगर हम बात कर ले इस अपडेट की ना, तो सिक्योरिटी पैच के लिहाज से एक छोटी सी बग फिक्स कर दी गई है। बग फिक्स क्या है मतलब कहिए तो इसको स्मूथ किया गया है, डिवाइस को और भी स्टेबल की गई होगी। ये एंड्रॉयड 11 यूजर्स के लिए है। अभी बात कर लेते हैं एंड्रॉयड 12 के। जी हाँ दोस्तों, चूंकि एंड्रॉयड 12 के stable update का बहुत से यूजर्स इंतजार कर रहे हैं, चूंकि बीटा अपडेट तो ऑलरेडी मिल चुकी है, ओपन बीटा भी मिल चुकी है, अर्ली एक्सेस तो बग्स वाला था ही। अब ऐसे में एंड्रॉयड 12 में थोड़ी सी डिले हो रही है, लेकिन देखिए दोस्तों दिसंबर महीने में जितने भी फ़ोन को मिले हैं अर्ली एक्सेस अपडेट ना, किसी भी फ़ोन में एंड्रॉयड 12 के stable update नहीं आई है। अभी स्थिति ये है ना कि जो ओपन बीटा पिछली बार सी जीरो फोर आई थी ना, उसी को अभी उन यूजर्स को भी दिए जा रहे हैं जिन्होंने अप्लाई नहीं किया था। इसका मतलब है कि स्टेबल बीटा टेस्टिंग के अंदर है, यानी कि बीटा अपडेट को स्टेबल के लिए टेस्ट कर रही है। जैसे ही ये पूरी तरह से स्टेबल हो जाएगी, ऑफिशियल वर्जन करके इसी अपडेट को रोल आउट कर दिया जाएगा। अब ये कब तक किया जाएगा ये बताना फिलहाल मुश्किल है, लेकिन मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिए थे कि आपको होली के बाद मिलेगी, तो होली के बाद हो सकता है इस महीने के लास्ट तक आपको मिले, चूँकि सारे फ़ोन्स में इसी महीने में मिलने हैं stable update. अगर नहीं मिलती है, बाय the way delay हो जाती है, तो आपको अप्रैल महीने के प्रथम सप्ताह में तो मिलना ही मिलना है stable update. बाकी Realme GT Neo 2, अगर हम Realme 8 Pro की बात कर ले इसका और gt master edition की, तो एक्स सेवन मैक्स जो कि दिसंबर महीने में अर्ली एक्सेस रिसीव किया था, इन सारे फ़ोन्स में अभी तक stable update नहीं आई है। तो ऐसा नहीं कि आपके डिवाइस में नहीं आई है तो कोई दिक्कत वाली बात है। फिलहाल अगर आप एंड्रॉयड 11 पे हैं तो ए ट्वेल्व अपडेट का इंतजार करें, चूँकि बहुत कम यूजर्स को अभी मिले हैं ए ट्वेल्व अपडेट भी। और इसके अपडेट के बाद डिवाइस का परफॉर्मेंस कैसा है ये बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। और अगर आप एंड्रॉयड 12 पर हैं तो सी जीरो फाइव अपडेट का इंतजार करिए। जैसे ही बग फिक्स के लिए आपके डिवाइस में अपडेट आएगी, सारे यूजर्स के लिए स्टेबल बीटा के रूप में उसी अपडेट को दे दिया जाएगा। मतलब अपडेट के लिए अप्लाई करने की अब कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे ओपन बीटा हो चाहे stable update, सब अपडेट आपको ऐसे ही मिलेगी। और अगर आप एंड्रॉयड 11 पे है ना और ओपन बीटा वाली अपडेट आपको ऐसे ही मिल जाती है तो उसको अभी अपडेट मत करिएगा, क्योंकि ऑफिशियल वर्जन आने दीजिए। अब बस 10-15 दिनों की बात है और आपको stable update मिल जाएगी। तो ये थे Realme GT Master Edition को मिलने वाली मार्च महीने के अपडेट की डिटेल्स। आपको अपडेट मिला कि नहीं बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं हम किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, thank you.